Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग TIMER2 के Fast PWM Mode के बारे में बात करेंगे। तो Fast PWM को समझने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए PWM या फिर पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन क्या होता है। तो देखिए, मैंने पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन क्या है, इसको हम लोग कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं, इसके बारे में बहुत अच्छे से पहले एक वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो अगर आपको नहीं पता पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन क्या है, हम इसको क्यों यूज़ करते हैं, तो आप उस वीडियो को एक बार देख सकते हैं। और सेकेंडली, अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोगों के जो सब्सक्रिप्शंस होते हैं, जो आप लाइक्स करते हैं, जो कमेंट्स करते हैं, वही कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे एनकरेज करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए। तो फिलहाल इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, हम लोगों का जो Fast PWM Mode है, ये basically high frequency PWM waveform generation option हमको प्रोवाइड करता है। मतलब कि इस मोड के थ्रू हम लोग हाई फ्रीक्वेंसीज की पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड जो वेव्स होती हैं उनको जनरेट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर Fast PWM Mode को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहला हम लोगों का काम यहाँ पर यह होता है कि आपको जो TIMER2 है इसको इस मोड में सेट करना होता है। तो इसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर T C C R two register है, इसको हम लोग timer counter control register 2 भी बोलते हैं। तो इसकी बेसिकली हम लोगों की जो बिट नंबर 3 है और जो बिट नंबर 6 होती है, ये बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होती है आपके मोड को सेलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर हम लोगों ने नॉर्मल मोड को इससे पहले कवर किया है, फिर हम लोगों ने CTC mode को कवर किया है। और अगर आप यहाँ पर Fast PWM Mode use करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को अपनी दोनों ही ये जो बिट्स हैं इनको 1 1 सेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो जैसे ही आप इन दोनों को 1 1 करेंगे तो आपका जो Fast PWM Mode है वो ऑन हो जाएगा। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इस मोड में जो हमारा टाइमर है वो किस तरीके से बिहेव करता है। सो Fast PWM Mode में हम लोगों के टाइमर काउंटर की जो इनिशियल वैल्यू है वो 0 होगी और ये वैल्यू बेसिकली इंक्रीमेंट होती है तब तक जब तक आपके T C and T two की वैल्यू मैक्स के बराबर नहीं हो जाती। यहाँ पर मैक्स बेसिकली क्या है, ये हम लोगों का मैक्सिमम वैल्यू है जो कि टाइमर काउंटर में आ सकती है। तो टाइमर काउंटर हम लोगों का 8 बिट का है, तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का यहाँ पर जो मैक्स वैल्यू है वो आती है 255। ठीक है, तो आप लोगों का जो टाइमर काउंटर है या फिर T C and T two जो है वो बेसिकली 0 से स्टार्ट होता है और इसकी वैल्यू 255 तक इंक्रीमेंट होती है। Now Fast PWM Mode में हम लोगों को यहाँ पर ओ सी आर टू रजिस्टर को भी यूज करना होता है और ओ सी आर टू रजिस्टर में बेसिकली हम लोग कोई एक वैल्यू डाल सकते हैं, अ, 0 से 255 के बीच की। ठीक है, तो ये हम लोगों का ओ सी आर रजिस्टर है।
Now basically यहाँ पर होता क्या है, देखिए हम लोगों का जो टाइमर काउंटर है उसकी वैल्यू 0 से 255 तक इंक्रीमेंट करती है। यहाँ पर इंक्रीमेंट करने के साथ साथ हम लोग कंपैरिजन भी करते हैं OCR2 की वैल्यू से अपने TCNT2 की वैल्यू को। तो जब भी आप लोगों के TCNT2 की वैल्यू OCR2 के बराबर हो जाती है तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं कंपैरिजन मैच, ठीक है। तो ये जो आप लोगों का कंपैरिजन मैच होता है इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर स्मॉल हॉरिजॉन्टल लाइन से मार्क करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये हम लोगों का टाइमर काउंटर की वैल्यू ज़ीरो है और ज़ीरो से आपका ये बेसिकली 255 तक रीच कर रही है, ठीक है। और यहाँ पर जो आप लोगों का कंपैरिजन मैच हो रहा है उसको हम लोगों ने हॉरिजॉन्टल लाइन से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों का कंपैरिजन मैच जो है वो अलग अलग यहाँ पर OCR की वैल्यूज पर हो रहा है, ठीक है। सो, हम लोगों को यहाँ पर समझना होगा कि ये जो हम लोगों की OCR की वैल्यूज हैं इनको हम लोग कैसे चेंज करें, ठीक है। तो देखिए जब भी हम लोगों के टाइमर की वैल्यू यहाँ पर मैक्स होती है तो उसके बाद अगेन यहाँ पर टाइमर जो है वो ओवरफ्लो होता है। तो टाइमर ओवरफ्लो होने के साथ ही हम लोगों का जो TOV2 bit है ये वन हो जाती है। इसको हम लोग timer counter overflow flag bit भी बोलते हैं। तो ये पर्टिकुलर बिट हम लोगों की यहाँ पर सेट हो जाती है वन, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को और लोकल इंटरप्ट को इनेबल किया होगा तो हम लोगों का यहाँ पर जो टाइमर काउंटर ओवरफ्लो इंटरप्ट होता है वो इनेबल हो जाता है। और इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का क्या होगा, यहाँ पर ISR execute होगा। तो ISR को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरप्ट सर्विस रूटीन या फिर इंटरप्ट हैंडलर रूटीन भी बोलते हैं। तो जो भी आप लोग यहाँ पर OCR में वैल्यूज चेंज करेंगे वो बेसिकली आप लोगों ने ISR के थ्रू ही यहाँ पर करनी होती हैं। नाउ यहाँ पर आपको ध्यान देना है हम लोगों का जो OCR2 की वैल्यूज होती हैं वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो भी आप लोगों का पल्स जनरेट होती है उसका ड्यूटी साइकिल बेसिकली OCR की वैल्यू के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि जो पल्स हम लोग जनरेट करते हैं वो बेसिकली जनरेट होती कैसे हैं। सो fast PWM mode में हम लोग जो भी यहाँ पर pulse width modulated waveform generate करेंगे ये बेसिकली करते हैं OC2 pin के थ्रू। और ये हम लोगों की जो OC2 pin है ये बेसिकली मल्टीप्लेक्स्ड होती है PB3 pin से, ठीक है। आपका जो पोर्ट B है उसका जो थर्ड पिन होगी इससे हम लोगों की जो OC2 pin है वो मल्टीप्लेक्स्ड होती है। और अगर आप यहाँ पर OC2 pin के through pulse width modulated waveform को जनरेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपका जो PB3 pin है इसको आप लोग आउटपुट पिन डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को बेसिकली DDR-B के थ्रू अपना जो पर्टिकुलर ये PB3 है इसको आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा। और यहाँ पर आपको ध्यान देना है डी डी आर बी जो रजिस्टर आप सेट करेंगे ये बेसिकली आप T C C R two register को सेट करने के बाद ही सेट करें, ठीक है। अगर आप पहले डी डी आर को यहाँ पर डिफाइन कर देंगे और उसके बाद टी सी सी आर में वैल्यूज़ यहाँ पर अपनी सेट करेंगे तो शायद वहाँ पर आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। ये मैंने पहले भी आपको बताया है। अब जो ओ सी टू पिन है इसको हम लोगों ने आउटपुट डिफाइन तो कर दिया, बट इसमें जो आउटपुट आने वाला है वो कैसे वेरी करेगा ये चीज़ हमको समझनी है। तो जो भी हम लोग यहाँ पर pulse width modulated waveform generate करेंगे ओ सी टू के थ्रू, उसको जनरेट करने के दो मोड्स होते हैं। एक हम लोगों का है इन्वर्टेड मोड और दूसरा होता है नॉन इन्वर्टेड मोड। तो कौन सा मोड आप यूज करना चाहते हैं ये बेसिकली हम डिफाइन करते हैं कंपेयर आउटपुट मोड के थ्रू। तो इस चीज को सेट करने के लिए बेसिकली हम लोगों के पास यहाँ पर दो बिट्स होती हैं, कॉम टू जीरो और कॉम टू वन, ठीक है। ये आप लोगों का basically T C C R two register की ही बिट्स होती हैं। तो इन बिट्स के थ्रू हम लोग बेसिकली बताते हैं कि आप जो यहाँ पर वेवफॉर्म जनरेट करने वाले हैं उसका मोड क्या है, ठीक है। तो देखिए बाय डिफॉल्ट हमारी ये जो वैल्यूज होती हैं वो जीरो जीरो होती हैं। तो इस कंडीशन में आपका जो ओ सी टू पिन है वो डिसकनेक्टेड रहती है, मतलब आपका यहाँ पर जो, अ, पी बी थ्री पिन है वो जी पी आई ओ की तरह यूज होगी। और अगर आप यहाँ पर जीरो वन लिखते हैं तो ये रिजर्व्ड है, अभी इसका कोई यूज नहीं होता है। और अगर आप यहाँ पर वैल्यू वन और जीरो देते हैं तो इस कंडीशन में हम लोगों का यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग मोड होता है। और अगर आप यहाँ पर वन वन लिखते हैं तो ये आपका इन्वर्टिंग मोड होगा। अब समझते हैं ये आपका नॉन इन्वर्टिंग मोड क्या है और इन्वर्टिंग मोड क्या है। देखिए आपका जो नॉन इन्वर्टिंग मोड है वो कैसे काम करेगा। जब भी हम लोगों का यहाँ पर ओ सी आर टू की वैल्यू और T C N T two की वैल्यू इक्वल होती है तो हम लोगों का वहां पर क्या होता है, कंपैरिजन मैच होता है। तो नॉन इन्वर्टिंग मोड में जब भी कंपैरिजन मैच होगा तो हम लोगों का जो ओ सी टू पिन है ये क्लियर हो जाएगी, या फिर आप कह सकते हैं इसमें जो वैल्यू होती है वो आपकी जीरो हो जाती है। और इसके बाद आप लोगों का जो ओ सी टू है वो कब सेट होगा, जब आपकी जो वैल्यू है T C N T two की वो बॉटम में आ जाएगी, या आप कह सकते हैं जब इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या है, नॉन इन्वर्टिंग मोड है। अभी इसको हम लोग आगे डायग्राम से अच्छे से समझेंगे। Now second हम लोगों के पास यहाँ पर है इन्वर्टिंग मोड। अब इन्वर्टिंग मोड में जब भी हम लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होता है तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो ओ सी टू पिन है ये सेट होती है, या फिर आप कह सकते हैं इसमें आप लोगों को वन मिलता है या फिर हाई वोल्टेज आपको मिलती है। और ये आप लोगों का जो ओ सी टू है वो कहाँ पर क्लियर होगा, जब आपका यहाँ पर T C N T two की वैल्यू बॉटम में आएगी, या फिर जीरो जिस समय आपके T C N T two की वैल्यू होगी उस समय हम लोगों का जो ओ सी टू है वो क्लियर होता है।
और यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है, हम लोगों के जो कॉम टू ज़ीरो और टू वन बिट्स होती हैं ये बेसिकली जो ओ सी टू पिन है इसके बिहेवियर को बताती हैं। बट ये जो बिहेवियर है ये बेसिकली कहीं ना कहीं आपके टाइमर के मोड के ऊपर भी डिपेंड करते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा हम लोगों का जो नॉन पी डब्ल्यू एम मोड्स थे या फिर आप कह सकते हैं नॉर्मल मोड और जो सी टी सी मोड है, उसमें अगर आप यहाँ पर वैल्यू ज़ीरो और वन देते हैं तो हम लोगों का जो ओ सी टू है वो टॉगल होता है जब भी आपका कंपैरिजन मैच होता है। बट वहीं आप यहाँ पर देखिए हम लोगों का जो fast PWM Mode है उसमें हम लोगों का ये जो है रिजर्व्ड है, ठीक है। तो आप लोगों का जो ओ सी टू का बिहेवियर है वो बेसिकली कॉम टू ज़ीरो और टू वन के ऊपर तो डिपेंड करेगा ही, बट आपका यहाँ पर यह भी हमको देखना होगा कि आपका जो टाइमर है उसका भी क्या मोड है। सो, फिलहाल हम लोग देखते हैं कि जो भी यहाँ पर पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड वेव्स मिलती हैं वो किस तरीके से मिलती हैं। सो, इस चीज़ को हम लोग डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए हम लोगों का जो T C N T two है उसकी बेसिकली जो वैल्यू है इनिशियली ज़ीरो होगी और ये वैल्यू आपकी इंक्रीमेंट होती रहेगी और कहाँ तक जाएगी, 255 तक, ठीक है। अब जिस समय आपकी ये वैल्यू ज़ीरो से 255 तक जा रही होगी उस बीच में हम लोगों का यहाँ पर ओ सी आर टू में भी एक कोई वैल्यू होगी। अब जब भी आप लोगों के T C N T two की वैल्यू ओ सी आर टू की वैल्यू के इक्वल होगी तो वहाँ पर हम लोगों का क्या होता है, कंपैरिजन मैच हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कंपैरिजन मैच जो है इसको हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों के ओ सी टू पिन के थ्रू आउटपुट्स हैं, ये हम लोगों का है नॉन इन्वर्टिंग मोड और ये आपका इन्वर्टिंग मोड है, ठीक है। अब इस चीज़ को थोड़ा सा हम अच्छे से समझते हैं। सपोज कीजिए हम लोगों के T C N T two की वैल्यू जो है वो इनिशियली ज़ीरो थी, तो जब आप लोगों की यहाँ पर वैल्यू ज़ीरो होगी तो इसके करस्पॉन्डिंग नॉन इन्वर्टिंग मोड में हम लोगों का जो वेव फॉर्म है वो आपको हाई मिलेगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इन्वर्टिंग में ये आपको मिलेगी लो। अब इसके बाद हम लोगों का टाइमर काउंटर की वैल्यू इंक्रीमेंट होते रहेगी और जैसे ही आपके T C N T two की वैल्यू ओ सी आर टू की वैल्यू के इक्वल होगा वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच हो जाएगा। तो कंपैरिजन मैच होते ही आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों का जो नॉन इन्वर्टिंग मोड है इसमें आपकी जो पल्स है वो हाई से लो हो जाएगी और वहीं पर आपका जो इन्वर्टिंग मोड है इसमें आपकी जो पल्स है वो लो से हाई हो जाएगी। अब इतना होने के बाद हम लोगों का टाइमर काउंटर क्या है फिर से अपनी वैल्यूज़ को इंक्रीमेंट करेगा और 255 तक जाएगा। अब 255 जाने के बाद अगेन हमारा टाइमर जो है वो ओवरफ्लो होगा। अब टाइमर ओवरफ्लो होने के साथ ही अगर आपने इंटरप्ट को यहाँ पर इनेबल किया है तो आप यहाँ पर ओ सी आर टू जो है उसकी वैल्यूज़ को आप अपडेट कर सकते हैं।
और जब आपका यहाँ पर टाइमर ओवरफ्लो होगा तो अगेन आपकी जो वैल्यू है वो T C and T two में ज़ीरो हो जाएगी। अब जैसे ही आपकी यहाँ पर वैल्यू ज़ीरो हुई तो अगेन हम लोगों का जो नॉन इन्वर्टिंग मोड है इसमें हम लोगों की जो पल्स है वो लो से हाई हो जाएगी और जो आपका इन्वर्टिंग मोड है उसमें आपका हाई से लो होगी। अब इसके बाद अगेन हम लोगों का टाइमर काउंटर यहाँ पर इंक्रीमेंट होगा, फिर से आप लोगों का कंपैरिजन मैच होगा। कंपैरिजन मैच होते ही हम लोगों का यहाँ पर जो नॉन इन्वर्टिंग मोड है इसमें आपका यहाँ पर जो वेव है आपकी हाई से लो हो जाएगी और इन्वर्टिंग में आपका लो से हाई हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर ओ सी आर टू रजिस्टर की वैल्यूज़ को चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे हम लोगों की जो पल्स है उनकी विड्थ भी आपको यहाँ पर चेंज होती हुई नज़र आएंगी। ना इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। आप जब भी यहाँ पर ओ सी आर टू रजिस्टर में एक्सट्रीम वैल्यूज़ डालते हैं तो उस कंडीशन में हम लोगों को यहाँ पर कुछ स्पेशल केसेस मिलते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर ओ सी आर टू रजिस्टर में मैक्स वैल्यू डालते हैं, मतलब कि आपका अगर आपने यहाँ पर वैल्यू 255 डाला तो इस कंडीशन में हम लोगों को यहाँ पर कॉन्स्टेंटली हाई या फिर लो आउटपुट मिलता है depending on mode of output waveform. तो इस चीज़ को आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जब आप लोग यहाँ पर ओ सी आर टू में मैक्स वैल्यू डालेंगे या फिर 255 वैल्यू डालेंगे तो नॉन इन्वर्टिंग मोड में आप लोगों को यहाँ पर कंटिन्यूसली जो है हाई ही आउटपुट मिलेगा। वहीं आपका जो इन्वर्टिंग मोड है इसमें आपको कंटिन्यूसली लो वोल्टेज मिलेगी। तो ये हम लोगों का है पहला केस। सेम ऐसे ही अगर आप लोग ओ सी आर टू में बॉटम वैल्यू डालते हैं या फिर आप कह सकते हैं ओ सी आर टू में अगर आप लोग यहाँ पर ज़ीरो वैल्यू डालते हैं तो इस केस में देखिए आप लोगों को क्या है, एक बहुत नैरो सा स्पाइक मिलता है हर max plus one clock cycle के बाद, मतलब कि हर टू फिफ्टी सिक्स क्लॉक पल्स के बाद आप लोगों को एक बहुत छोटा सा यहाँ पर स्पाइक मिलता है। तो इस चीज़ को हम लोग आने वाली वीडियोस में प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे। तो फिलहाल हम लोगों का यहाँ पर जो पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड आउटपुट है इसमें दो चीज़ें हम लोगों को ध्यान में रखनी होती है, एक होता है फ्रीक्वेंसी और दूसरा ड्यूटी साइकिल। तो यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी है उसको निकालने के लिए बेसिकली हम लोगों के पास फॉर्मूला ऑलरेडी होता है, बट फिर भी हम समझते हैं कि ये फ्रीक्वेंसी बेसिकली निकलती कैसे है। तो फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, टाइम पीरियड, ठीक है। मतलब कि आपका जो टाइमर है वो ज़ीरो से 255 तक काउंटिंग करने में कितना टाइम पीरियड लगाता है वो हम लोगों का होता है एक पीरियड, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी वैल्यू ज़ीरो है और ये 255 है। तो ज़ीरो से 255 रीच होने में हम लोगों के टाइमर को कितना यहाँ पर टाइम लगा, ये हमारा पीरियड है। तो पीरियड अगर आपको मिलेगा तो इसके करस्पॉन्डिंग आप यहाँ पर अपनी फ्रीक्वेंसी जो है वो निकाल सकते हैं। सेकेंडली हम लोगों को फाइंड आउट करना होता है यहाँ पर ड्यूटी साइकिल। तो ड्यूटी साइकिल बेसिकली हम लोगों का टोटली डिपेंड करता है ओ सी आर टू की वैल्यू के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब हम लोगों का यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू 255 थी तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग मोड है इसमें ड्यूटी साइकिल 100% आपको मिलेगी, क्योंकि आपका क्या है, ये जो पल्स है हमारा पूरे टाइम के लिए ऑन है, ठीक है। वहीं आपका जो इन्वर्टिंग मोड है उसमें आप लोगों को ड्यूटी साइकिल ज़ीरो मिलती है। सेम ऐसे ही अगर आप यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू 255 के हाफ कर देते हैं, मतलब कि समथिंग अराउंड अगर आप 127 करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे ये हम लोगों का पीरियड है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं हम लोगों को अगर 127 ओ सी आर टू में आपने वैल्यू डाली तो यहाँ पर जो ड्यूटी साइकिल है वो 50% मिलेगी दोनों ही केस में। तो जो ड्यूटी साइकिल है वो बेसिकली आपके ओ सी आर टू के ऊपर डिपेंड करती है और जो फ्रीक्वेंसी है वो आप लोगों का बेसिकली डिपेंड करेगा कि कितना टाइम आप लोगों का टाइमर लगाता है ओवरफ्लो होने में या फिर 0 से 255 तक रीच होने में। सो, ये हम लोगों का पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड वेव की फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है। यहाँ पर जो एन है ये आपका प्री स्केलर होगा और ये हम लोगों का क्लॉक की फ्रीक्वेंसी है जिससे कि आपका टाइमर रन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हम लोगों को यहाँ पर फ्रीक्वेंसीज मिलेंगी वो टोटली डिपेंड कर रही हैं आपके क्लॉक पे और प्री स्केलर्स पे। तो अगर आप लोग यहाँ पर वन मेगा हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी लेते हैं टाइमर को रन करने के लिए तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर टोटल सात ही फ्रीक्वेंसीज मिल पाएंगी, क्योंकि यहाँ पर जो प्री स्केलर फैक्टर्स हैं वो हम लोगों को टोटल सेवन ही मिलते हैं। तो इन सेवन फ्रीक्वेंसीज के अलावा आप किसी और फ्रीक्वेंसी का पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड वेव यहाँ पर जनरेट करना चाहते हैं तो Fast PWM Mode के थ्रू आप ये काम नहीं कर सकते हैं। उसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर TIMER1 जो है उसमें frequency and phase correct PWM मिलता है। तो उस चीज़ को हम लोग फिर आगे कभी डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप लोगों को यहाँ पर कुछ पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं। यहाँ पर जो हम लोगों का Fast PWM है वो दूसरे PWM से इसलिए डिफरेंट होता है क्योंकि जो Fast PWM है वो बेसिकली सिंगल स्लोप ऑपरेशन करता है। मतलब कि आपका यहाँ पर जो टाइमर है वो बेसिकली यहाँ पर ज़ीरो से 255 तक जाता है, फिर ज़ीरो आता है, तो यहाँ पर जो स्लोप है वो आपका सिंगल बनता है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, सिंगल स्लोप ऑपरेशन बोलते हैं। तो सिंगल स्लोप ऑपरेशन यहाँ पर होता है और दूसरा होता है आपका डबल स्लोप ऑपरेशन। तो डबल स्लोप ऑपरेशन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो टोटल टाइम है वो काफ़ी बढ़ जाता है। सो सिंगल स्लोप ऑपरेशन की वजह से हम लोगों को यहाँ पर जो Fast PWM Mode है इसमें फ्रीक्वेंसी जस्ट डबल मिलती है phase correct PWM mode से, क्योंकि हम लोगों का जो phase correct PWM Mode है वो बेसिकली डबल स्लोप ऑपरेशन पे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये डबल स्लोप है, इसमें आपका जो टोटल टाइम आएगा वो डबल आएगा, तो इससे जो फ्रीक्वेंसी है वो आपकी काफ़ी कम आती है फेज करेक्ट PWM में। So phase correct PWM Mode जो है इसके बारे में हम आगे आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। फिलहाल जो हम लोगों का Fast PWM Mode है इसमें हम लोगों को काफ़ी हाई फ्रीक्वेंसी मिलती है, इस वजह से ये जो मोड है ये हम लोगों का काफ़ी यूजफुल होता है पावर रेगुलेटर्स में, रेक्टिफायर्स में और डीएसी एप्लीकेशंस में। और हाई फ्रीक्वेंसी होने की वजह से जो हम लोग यहाँ पर एक्सटर्नल कंपोनेंट्स कनेक्ट करते हैं, जैसे आपका कैपेसिटर है, कॉइल्स हैं, इनका साइज भी यहाँ पर कहीं ना कहीं कम हो जाता है, जिससे हम लोगों का जो टोटल कॉस्ट है वो भी रिड्यूस हो जाती है। सो, ये हम लोगों का इंट्रोडक्शन था Fast PWM के बारे में। इसको प्रैक्टिकली हम आगे आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।